अगर आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं तो उसके लिए जरूरी है आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना। तो इस वीडियो से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। लेकिन एग्जाम क्रैक करने के लिए दो चीजें और बहुत इंपॉर्टेंट है। वो क्या? बोला sir best book and best test series. तो best book and best test series का जो लिंक है हमने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया हुआ है, एक बार जाकर उसको जरूर देखें। आज जो टॉपिक है वो that means मैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बना रहा हूं। सर that means क्या है, टॉपिक का नाम सुनो पहले, Classification of IC Engines. कई सारे that means IC engine के अंदर अगर मैं सिलेबस की बात करता हूं तो सिलेबस क्या होता है कि कई बार बहुत ज्यादा दे दिया जाता है और इतना समय that means हम लोगों के पास नहीं होता कि हम पूरा टाइम ही हम IC Engine को हम देते रहें। लेकिन कई बार हम लोगों ने देखा होगा कि कई ऐसे छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं जो हम लोग नहीं पढ़ते हैं, लेकिन वो भी that means exams में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वो टॉपिक कौन सा है? बोला सर वो ये टॉपिक है, that means there is a classification of IC engine. तो जो IC Engine का क्लासिफिकेशन है वहां से कई बार छोटे-छोटे क्वेश्चंस that means पूछ लिए जाते हैं और वो जनरली that means बच्चों को याद नहीं रहते। और ऑब्वियसली बात है एग्जाम आज के टाइम में कंपटीशन इतना है कि सर एक एक क्वेश्चन हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, एक एक नंबर that means हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्लासिफिकेशन करने से चाहो तो आप बहुत बड़ा that means एक वीडियो बना सकते हो, लेकिन मैं as per exam point of view से ही डिस्कस करूंगा कि भाई ये पूछ सकता है, ये इसका क्लासिफिकेशन होता है और इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इस वीडियो में that means मैं आप लोगों के लिए बनाऊंगा कि कैसे हम लोग क्लासिफिकेशन करेंगे, क्या-क्या किस क्या-क्या कितने तरीके से इंपॉर्टेंट है और कैसे क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे गए हैं, और ना पूछे ना अगर आपने that means कहो कि हाँ सर ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया तो हम लोग देखेंगे, क्योंकि उन क्वेश्चंस को अगर आप अलग से पढ़ना चाहो तो कम से कम 5 से 6 घंटे उनको अलग से पढ़ने में चाहिए, वो मैं आपको बताऊंगा। क्लियर है? तो चलिए वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। स्टार्ट करते हैं Classification of IC Engine. और हाँ इंपॉर्टेंट है ये, आपको दिखाऊंगा कि कहां से क्वेश्चन आता है। चलिए स्टार्ट करूं मैं स्टार्ट करूं। चलिए तो सबसे पहले, सबसे पहले तो हम लोग लेंगे that means किसके हिसाब से हम अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से लेकर चलेंगे। सबसे पहले हम लोग लेकर चलते हैं व्हाट, बोला sir it is the method of ignition. Method of ignition यानी इग्निशन के मेथड के हिसाब से आपके जो IC Engine है वो that means classify होते हैं। तो बोला सर कौन कौन से होते हैं वो? एक हमारा होता है क्या, बोला सर एसआई इंजन, जिसको आप क्या बोलते हैं, बोला सर स्पार्क इग्निशन।
engine, right. और दैट मींस ये कौन से इंजन होते हैं? बोले sir these are petrol engine. एक हमारे होते हैं, बोले सर व्हाट? बोले sir it is the CI engine, जिनको हम बोलते हैं क्या? बोले sir these are compressed ignition engine, right. तो जहां पर fuel with the help of spark burn होता है उन इंजन को हम बोलेंगे स्पार्क इग्निशन इंजन, और जहां पर fuel with the help of high compressed air से फ्यूल बर्न होता है उसको हम बोलते हैं क्या? That mean there is a CI engine. तो दैट मीन स्पार्क, स्पार्क में कौन सा होता है? बोला sir it is my petrol engine, it is my petrol engine. और यहां पर हम लोग क्या कह देंगे? बोला sir it is my diesel engine, ठीक है। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट जो मैंने आपको यहां पर बताया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट दूसरी क्लासिफिकेशन मेरी यहां पर होगी, बोला sir as per number of stroke per cycle, that means number of stroke per cycle, per cycle. याद आ रहा है कुछ? बोला सर बिल्कुल याद आ रहा है। एज पर साइकिल की मैं बात करूं तो कौन कौन से इंजन भैया, कौन कौन से इंजन? बोला सर दैट मींस हम लोग कहेंगे टू स्ट्रोक इंजन, और बोला sir that means there is a four stroke engine. Two stroke, जहां टू स्ट्रोक किनको बोलेंगे हम? जहां पर एक कंप्लीट साइकिल, एक कंप्लीट साइकिल दैट मींस क्या हो, 360 डिग्री में कंप्लीट हो, और जहां पर एक कंप्लीट साइकिल 720 में कंप्लीट, 720 डिग्री में कंप्लीट हो, उसको हम बोलेंगे फोर स्ट्रोक। या हम लोग कह देंगे कि सर 360 डिग्री में एक पावर मिले वो टू स्ट्रोक, 720 डिग्री में एक पावर स्ट्रोक मिले उसको हम बोलेंगे क्या, फोर स्ट्रोक। तो हम लोग कह सकते हैं कि सर ये जो इंजन है वो मेरा क्या हो गया, that mean there is a two stroke. तो बोला sir that mean there is a cycle is complete in 360 degree of crank, of crank, और यहां पर cycle is complete in 720 degree of क्रैंक। क्लियर है? तो ये बोलेंगे। अब सुनो, अब यहां से मेरे लिए क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि बोला सर यहां पर एक साइकिल कंप्लीट हो रही है टू स्ट्रोक के अंदर 360 डिग्री में, और यहां पर क्या हो रहा है 720 डिग्री में फोर स्ट्रोक की एक साइकिल कंप्लीट हो रही है। एक साइकिल में कितने पावर मिलते हैं आप लोगों को? बोला सर एक पावर मिलता, एक पावर स्ट्रोक आएगा, एक पावर स्ट्रोक आएगा, एक बात। अब मुझे बताओ कि दैट मींस अगर मैं बोलूं पावर टू वेट रेशियो, अगर मुझसे पूछ लिया जाए कि sir power to weight ratio ज्यादा किसका होगा, या सिंपल सी चलो किसकी प-, किसमें कौन से इंजन में पावर ज्यादा होगी, टू, टू स्ट्रोक में या फोर स्ट्रोक में, कौन से इंजन के अंदर पावर ज्यादा होगी, बताना जरा, बताना जरा। बोला सर टू स्ट्रोक में पावर ज्यादा होगी as compare to four stroke. क्यों? क्योंकि 360 डिग्री में एक पावर मिल रहा है, यहां पर 720 डिग्री में एक पावर मिल रहा है, तो पावर टू स्ट्रोक की ज्यादा होती है as compare to four stroke. ये अब वो क्वेश्चन को क्या करता है, अलग से घुमा के पूछता है कि भाई पावर टू वेट रेशियो किसका ज्यादा होता है, पावर टू वेट रेशियो किसका ज्यादा है। तो सर जिसकी पावर ज्यादा उसी का पावर टू वेट रेशियो ज्यादा। बोले सर हाँ। तो यहां पर आप लिखेंगे, ये क्वेश्चन देख सकते हो आप, बहुत बार पूछा गया है, बहुत बार पूछा गया है कि two stroke high power to weight ratio, ठीक है, और यहां पर क्या आ जाएगा, low power to weight ratio. समझ गए क्यों और क्या? बोलो ये क्वेश्चन पूछा गया हुआ है नहीं पूछा गया? बोलो ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछा गया नहीं पूछा गया? बिल्कुल पूछा जाता है। अगर पढ़ना चाहो तो बहुत ज्यादा चीजें पढ़ सकते हो, लेकिन आपको क्लासिफिकेशन में बता दिया, मैंने बताया इट इज वेरी इंपॉर्टेंट मेरे बच्चे, गॉट इट। तो अभी रुको और बताता हूं। हो गया, हो गया, चलो नेक्स्ट पर चलते हैं, नेक्स्ट पर चलते हैं। थर्ड, ये और बताना, types of fuel injection, types of fuel injection, that mean जो फ्यूल इंजेक्ट करते हो आप, जो ट-, जो फ्यूल इंजेक्ट करते हो आप इंजन के अंदर, इंजन के अंदर, तो बोला सर वो भी दैट मींस उसके हिसाब से भी हम लोग क्या कहेंगे, अलग-अलग कहेंगे। एक हमारा होता है कार्बोरेटर इंजेक्शन सिस्टम, ठीक है, और एक हमारा होता है क्या, कार्बोरेटर। कार्बोरेटर वाला नहीं पढ़ेंगे अब, कार्बोरेटर इंजेक्शन सिस्टम, कार्बोरेटर क्या कहां यूज होगा, पेट्रोल इंजन के अंदर। और बोला जो इंपॉर्टेंट है, बोला सर क्या इंपॉर्टेंट है, बोला सर क्या, सबसे पहला एयर एयर इंजेक्शन सिस्टम। क्या कहेंगे? एयर इंजेक्शन, ठीक है। दूसरा हम लोग क्या कहेंगे? बोले सर एयरलेस और solid injection, solid injection system, solid injection system, air injection system, air injection system और एयरलेस और solid injection system. That means ये जो दो दोनों हैं, these are used in diesel engine. Carburettor injection system petrol engine में यूज होता है, वहाँ से क्वेश्चन नहीं आता, क्वेश्चन यहाँ से आएगा। कुछ कुछ लोगों को दैट मींस आइडिया हो रहा होगा सर ऐसे क्वेश्चन हम लोगों ने बहुत देखे हैं, बहुत देखे हैं, और वो क्वेश्चन दैट मींस ये क्या है, इंजेक्शन सिस्टम। अब इसमें क्वेश्चन किस तरीके से पूछता है देखें, बिल्कुल शाबाश, राइट है। तो वो क्वेश्चन पूछता है कि air injection system, that means दोनों ही क्या है, दोनों ही इंजेक्शन सिस्टम है। किसको इंजेक्ट कर रहे हैं? फ्यूल को इंजेक्ट। दैट मींस जो फ्यूल इंजेक्ट करने की जो प्रोसेस है, या दैट मींस हम लोग कहते हैं कि कि which is used to inject the fuel in cylinder. ये कहता है कि सर क्या हम सिलेंडर के किस चीज को या हम किस मीडियम को यूज करते हैं फ्यूल को इंजेक्ट करने के लिए। तो बेटा मैं यहाँ पर लिख दूँ, यही क्वेश्चन पूछता है कि एयर इंजेक्शन सिस्टम, जो आपका एयर इंजेक्शन सिस्टम है, इस एयर इंजेक्शन सिस्टम में अगर मैं बात करता हूँ आप लोगों की, इस एयर इंजेक्शन सिस्टम के अंदर अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, यहाँ पर क्या लिखेंगे कि sir air, air is used, air is used to inject the fuel in the cylinder. ठीक है, ठीक है, बोले सर हाँ। अब आप देखोगे जब आप एयर को यूज करोगे इंजेक्ट करने के लिए, high compressed air basically use की जाती है अगर इसको हम डिटेल में पढ़े तो, तो high compressed air is used to inject the fuel in the cylinder, right. तो मैं कहना चाहूँगा जब इंजेक्ट करोगे तो ऑब्वियसली बात है दैट मींस सिलेंडर के अंदर क्या जाएगा, ओनली फ्यूल जाएगा, ओनली फ्यूल जाएगा। बोले सर नहीं, कुछ एयर भी जाएगी। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे, दैट मींस इस एयर इंजेक्शन सिस्टम के अंदर जो सिलेंडर के अंदर जो एंटर करता है उसके अंदर क्या क्या एंटर करता है, बोले sir air plus liquid fuel, air plus liquid fuel. यही क्वेश्चन वो पूछता है कि एयर इंजेक्शन सिस्टम के अंदर आपका जो सिलेंडर है उसके अंदर क्या एंटर करता है, तो आप कहेंगे एयर इंजेक्शन सिस्टम के अंदर एयर प्लस लिक्विड फ्यूल। और बोला सर यहाँ पर साफ साफ आप लोगों को दिख गया एयरलेस और सॉलिड इंजेक्शन सिस्टम। इसके अंदर अगर मैं बात करूँ तो हम लोग क्या कहेंगे, that mean there is a liquid fuel only, Liquid fuel only. तो एयरलेस और एयर सॉलिड इंजेक्शन सिस्टम के अंदर क्या एंटर करता है? ओनली लिक्विड फ्यूल एंटर करता है, दैट मींस एयर एंटर नहीं करती है। बोलो ये क्वेश्चन पूछा जाता है नहीं पूछा जाता? बोलो ये क्वेश्चन पूछा जाता है या नहीं पूछा जाता? बोलो। बोलो सर डेफिनेटली पूछा जाता है। तो बोल दिया मैंने आप लोगों को, बोल दिया। बोलो sir it is very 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 important जो आप लोगों से एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है। चलूं मैं आगे, चलिए नेक्स्ट देखो मेरे बच्चे, नेक्स्ट आओ। नेक्स्ट हम लोग क्या है, कितना हो गया हमारा, तीन हो गया ना, तीन। उसके बाद हम लोग चलते हैं फोर्थ पे, दैट मीन्स हम लोग चलते हैं फोर्थ पे। फोर्थ पे हम लोग आ जाता है, बोला sir method of cooling. That means fourth पे हम लोग आते हैं, बोला sir it is the method of cooling, method of cooling. तो मेथड ऑफ कूलिंग के अंदर आपका क्या क्या होगा रे? मेथड ऑफ कूलिंग के अंदर आपका क्या क्या होगा? बोले sir that means there is a what, air cooled engine. हाँ <laughs> बोले सर एयर कूल्ड इंजन, और हम लोग क्या कहते हैं, हम क्या कहते हैं, this are water cooled engine, air cooled engine और बोले sir water cooled engine. Air cooled engine आप लोगों ने देखे होंगे, बोले सर हमारी बाइक, मोपेड, स्कूटर, ये सारे क्या हैं, एयर कूल्ड इंजन है। दैट मींस यानी small engines are generally air cooled engines. Small engine है तो स्मॉल पावर है, small engine small power, that means there is air cooled engine. आपकी आपकी दैट मींस फोर व्हीलर, आपका बस, आपका ट्रक, ये सारे क्या हैं, that means these are the water cooled. तो ऑब्वियसली बात है हाई पावर, हाई बड़े इंजन्स, दैट मींस हम लोग क्या करते हैं, वाटर कूल्ड करते हैं, और that means air cooled small engine, हमारे स्मॉल इंजन और दैट मींस हमारी स्मॉल पावर की जो हम लोग क्या करेंगे, बोले sir that means there is a water cooled. या हम इस तरीके से भी कह सकते हैं कि जो आपके सिंगल सिलेंडर इंजन्स होते हैं, या कह दो कि दैट मींस हम लोग यहां पर ये लिख सकते हैं कि जनरली, दैट मींस यहां पर हम लिख सकते हैं कि generally, generally multi cylinder, multi cylinder engines are water और इसको हम कह देते हैं ऑयल कूल्ड, ठीक है, these are water cooled and generally cooled, got it. तो इसमें कोई बड़ी दैट मींस बात नहीं है जो आप लोगों ने सिंपल सा देख लिया, राइट। चलो नेक्स्ट हम लोग चलें, नेक्स्ट हम लोग चलते हैं, बोले sir fifth, fifth that means क्या, types of fuel used, Types of fuel use, that means fuel use करोगे उसके हिसाब से भी हम लोग इंजन को क्या करते हैं, क्लासिफाई करते हैं। जैसे, जैसे हमारा क्या हो गया, जैसे हमारा क्या हो गया, बोले sir that mean there is a petrol engine, right, diesel engine, और बोले सर एक और यूज करते हैं क्या, सीएनजी इंजन। सीएनजी है, पेट्रोल है और आपके डीजल है। बोला आजकल तो हाइब्रिड इलेक्ट्रिक भी आ गया, दैट मींस वो भी आप देख सकते हैं। तो यहां पर पेट्रोल यूज करोगे पेट्रोल इंजन, डीजल यूज करोगे डीजल इंजन, सीएनजी यूज करोगे सीएनजी, राइट राइट मेरे बच्चे? बोले सर हाँ। अब हम बात करते हैं type of cycle used. Obviously बात है भाई, क्या सिक्स्थ, सिक्स्थ ही आएगा ना, type of cycle, type of cycle use, कि दैट मींस किस इंजन के अंदर कौन सी साइकिल यूज होती है। तो क्या कहेंगे, क्या कहेंगे, बोले सर एक तो हमारा ऑटो साइकिल <laughs> और डीजल और ड्यूअल साइकिल। तो दैट मींस पेट्रोल इंजन के अंदर ऑटो साइकिल, डीजल इंजन के अंदर डीजल साइकिल और dual engine, that means diesel engine के अंदर डुअल साइकिल। तो दैट मींस जो डीजल इंजन है आप लोगों के, जो डीजल इंजन है, ठीक है, इन दोनों के अंदर ही हम लोग साइकिल यूज कर सकते हैं। तो दैट्स वाई आप लोगों ने कभी-कभी देखा होगा कि जो आपकी ये ड्यूअल साइकिल है, जो आपकी ये ड्यूअल साइकिल है, इसको हम लोग कई बार सेमी डीजल साइकिल भी बोल देते हैं बेटा। क्या बोल देते हैं? सेमी डीजल साइकिल। क्यों? क्योंकि that means the diesel fuel is used in diesel cycle, dual cycle, तो that's why semi diesel. Got it? चलिए अब हम लोग चलते हैं किस पर? बोला सर सेवेंथ पैरामीटर पर। सेवेंथ पैरामीटर व्हाट? बोला sir arrangement of cylinder. Seventh बोला सर अरेंजमेंट, स्पेलिंग तो सही लिखी है मैंने अरेंजमेंट की। बोला सर अरेंजमेंट ऑफ सिलेंडर्स। तो बोले ये क्या होता है, ये क्या होता है? अब बोला सर सिंगल सिलेंडर है चाहे वो मल्टी सिलेंडर इंजन है, तो दैट मींस हम लोग क्या करते हैं, उनको अलग-अलग तरीके से रखे हुए देखते हैं, है ना, है ना? बोले सर हाँ। आपने देखा होगा इस टाइप का इंजन भी होता है, आपने देखा होगा इस टाइप के इंजन भी है। बोले सर हाँ, और आपको दिखाऊं, और आपको दिखाऊं, ऐसे भी इंजन, ऐसे भी दैट मीन्स आपके पिस्टन, ए, ये, ये आपकी क्या हो गई, आपकी इंजन शाफ्ट हो गई। इस इंजन शाफ्ट पे क्या है, ऐसे भी आपके क्या लगे हैं, सिलेंडर्स लगे हैं। बोला सर पिस्टन्स लगे हैं। और बोला गुरुदेव ऐसा भी होगा, और बोला गुरुदेव ऐसा भी होगा, ऐसा भी होगा कि भाई ऐसे दो अपोज्ड पिस्टन लगे हों, होते हैं ना? बोले सर हाँ। तो ये जो चीज है हमारी ये होता है, राइट। तो अब अगर मैं यहां पर आगे बात करूं तो सर कैसे होंगे, तो अरेंजमेंट ऑफ द सिलेंडर आपका वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अरेंजमेंट ऑफ द सिलेंडर की अगर हम बात करते हैं तो यहां पर कौन-कौन से आपके सिलेंडर आ जाएंगे, हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, और हम लोग क्या कहेंगे, अब जैसे आप लोगों ने देखा होगा जो हीरो की बाइक है, जो हमारी हीरो की बाइक है, बजाज पल्सर वगैरह आपने देखी होगी, टीवीएस की बाइक वगैरह आपने देखी होगी, तो देखी होगी, ठीक है। यहां पर हम लोग क्या कह दें, बोले sir that mean there is a V engine, उसके बाद हम लोग कह देंगे रेडियल इंजन, रेडियल इंजन, उसके बाद हम लोग कह दें हमारे पास हॉरिजॉन्टल हो गया, इंक्लाइंड इंजन भी होते हैं, इंक्लाइंड इंजन, उसके बाद हम लोग कह दें that mean there is a opposed piston, opposed piston engine, और एक और दैट मींस मैं लिखूंगा, बोले सर क्या, opposed cylinder, right, that mean there is a, ये आपके हैं। तो जैसे आप लोगों ने देखा होगा जो हॉरिजॉन्टल इंजन है, तो दैट मींस पहले हीरो क्या करता था, जो हीरो की हीरो होंडा की बाइक वगैरह अगर आप लोगों ने देखी हो, हीरो होंडा की बाइक वगैरह अगर आप, अगर आप लोगों ने देखी हो, तो दैट मींस हम लोग क्या करते थे, हीरो होंडा में पहले हॉरिजॉन्टल इंजन आता था, आता था। लेकिन अभी आजकल नाउ डेज आप लोग क्या देखते हैं, दैट मींस उन्होंने क्या करते हैं, इंजन को थोड़ा सा इंक्लाइन कर दिया। पहले हॉरिजॉन्टल होगा, अब इन्होंने थोड़ा सा इंक्लाइंड इंजन आप दैट मींस आप लोग जब स्पार्क प्लग वगैरह लगाते हो ना तो वो क्या इंजन, तो वो थोड़ा इंक्लाइंड इंजन है। पहले हॉरिजॉन्टल आता था, इंक्लाइंड है। अब जैसे आप लोगों ने देखो टीवीएस का देखा हो या बजाज पल्सर वगैरह का दैट मीन्स देखे हैं, तो बजाज वाले जो है बजाज पल्सर में अगर आपने देखा हो, ठीक है, बजाज पल्सर वगैरह या टीवीएस वगैरह है, उनमें अंदर कैसा इंजन होता है, वर्टिकल इंजन दैट मींस आप लोगों को देखने को मिलता है। अब हम बात करें जैसे वी इंजन है, तो वी इंजन दैट मींस कैसा होगा, this is वर वी इंजन. ये क्या है, दिस इज वी इंजन, जो क्या है वी की तरह दैट मींस क्या होगा, अरेंज होगा। यहां पर आप लोगों के पास क्या है, दैट मींस एक एंगल होगा, दैट मींस को बोलते हैं दैट मींस ब्लैंक एंगल। तो दो, दो, दो पिस्टन जो है उनको क्या कर दिया जाएगा इस तरीके से, दैट मींस दो सिलेंडर है इनको ऐसे अरेंज कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा आपका वी इंजन. ये मेरा हो गया वी इंजन, ये क्या है आपका वी इंजन, राइट। उसके बाद हम लोग बात करें दैट मींस आप लोगों के पास क्या आ गया, बोले sir that means there is a inline engine, तो मैंने लिखा ही नहीं, सॉरी। दैट मींस एक और इंजन आपका होता है, बोले sir that means there is a inline, inline engine. तो दैट मींस सिलेंडर्स को हम लोग क्या करें, सिलेंडर्स को हम लोग क्या करेंगे मेरे बच्चे, दैट मींस यू लाइन में अरेंज कर देंगे। दैट मींस वन टू थ्री फोर, ऐसे अगर सिलेंडर्स लाइन में अगर आप लोगों के अरेंज है तो इसको क्या बोला जाता है, बोला सर दिस इज व्हाट, बोला sir this is inline engine. क्या है, बोला sir this is my inline engine. तो ये आपका हो जाएगा inline engine. Got it, simple है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं, बोला सर हमारे पास आता है that mean there is a opposed piston cylinder, opposed piston engine हम लोग देखते हैं। तो ये जो अपोज्ड पिस्टन इंजन जो है वो देखो आप लोगों को यहां पर दिख रहा होगा, दैट मीन यहां पर हम लोग क्या करेंगे, दो पिस्टन को एक दूसरे के अपोजिट लगा देंगे, ठीक है, एक दूसरे के क्या करेंगे, अपोजिट लगा देंगे। जब एक दूसरे के अपोजिट लगा देंगे तो ये क्या हो गया, this is the opposed piston, it is the opposite piston. तो एक दूसरे के अपोज हो गए। तो ये जो हमारे इंजन हैं, ये जो हमारे इंजन हैं, these are the opposed piston engine मेरे बेटे, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये हमारे अपोज्ड पिस्टन इंजन हो जाएंगे। बेसिकली ये जो आप लोगों ने देखा होगा, जो आप लोग देखते हैं दैट मीन जो हम आप देखते हैं दैट मीन जो फोर बाय फोर हमारी जो जीप्स वगैरह होती हैं, that mean four by four जो मेरी बाइक्स हैं, दैट मीन जीप्स वगैरह हैं, वो हमारी अपोज पिस्टन होती है। या दैट मीन आप इसको देखेंगे जो हमारी मिलिट्री टैंक्स वगैरह होते हैं, ठीक है, जो मिलिट्री टैंक होंगे आपके, Military tank, military tank जो है उनके अंदर आप लोग क्या करेंगे, अपोज्ड पिस्टन सिलेंडर्स वगैरह देखेंगे, राइट, ठीक है। अब ये क्या है, बोले सर अपोज्ड पिस्टन है। ऐसा ही बेटा क्या होता है, सिलेंडर्स को दैट मींस क्या कर दिया जाता है, एक दूसरे के अपोजिट लगा दिया जाता है, तो उनको हम क्या बोल देते हैं, these are the opposed cylinder engine. तो in oppose cylinder engine that means basically आप लोग कहां देखेंगे, ये जो अपोज सिलेंडर इंजन है बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, शिप्स वगैरह में हम लोग इसको देखते हैं, राइट मेरे बच्चे, राइट, गॉट इट मेरे बच्चे। वेट अ मिनट, एक मिनट, हेलो हेलो, हाँ जी भाई, थोड़ी देर में क्लास में हूं मैं, एक बार थोड़ी देर में करूं, एक मिनट रुको तो। हाँ हाँ ठीक है भाई, ठीक ठीक ठीक, ओके चलिए ठीक है। तो देखिए, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, oppose cylinder engine and that mean there is a inline engine, ठीक। तो ये हम लोग क्या करते हैं, अपोज सिलेंडर कहां यूज करता है, शिप्स में हम लोग बेसिकली यूज करते हैं, ठीक है। अब लास्ट जो क्लासिफिकेशन दैट मींस हमारे पास आएगी क्या, बोले sir that means what, application. हम लोग एप्लीकेशन के हिसाब से भी दैट मींस हम लोग क्या करेंगे, हमारे इंजन्स को दैट मींस यूज करेंगे, क्या, एप्लीकेशन, एप्लीकेशन। अब एप्लीकेशन की जैसे अगर आप बात करो तो हम लोगों ने देखा होगा हमारे पास क्या है, लोकोमोटिव्स हैं, हमारे पास मरीन इंजन्स हैं, हमारे पास ऑटोमोबाइल इंजन है, हमारे पास क्या है, बोले सर स्टेशनरी इंजन है। जैसे हम लोग क्या करें, सबसे पहले हम लोग क्या कहते हैं, बोले sir it is the stationary, what, these are the stationary engines, right, stationary engine हो गए। उसके बाद हम लोग क्या कहते हैं, बोले sir that mean there is a locomotive, locomotive. उसके बाद हम लोग क्या कह दें, बोले sir that mean there is a marine engine, stationary engine, locomotive engine, marine engine. और हम लोग क्या कहते हैं, बोले sir automobile engine, that means there is a automobile engine आप लोगों के होंगे। तो ये है दैट मींस एप्लीकेशन के हिसाब से। अब आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे जो एग्रीकल्चर पंप्स वगैरह हैं, इंडस्ट्री के अंदर जो इंजन यूज होते हैं, जैसे इसके अंदर आपका कौन सा आ जाएगा, इसके अंदर कौन सा आ जाएगा, बोले sir these are the agriculture, agriculture pumps, आपके एग्रीकल्चर पंप आ जाएंगे। उसके बाद हम लोग कहते हैं जैसे इंडस्ट्रियल, बोला सर इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रीज के अंदर जो हम लोग मोटर्स वगैरह दैट मींस मोटर वगैरह इंडस्ट्री के अंदर जो कई बार इंजन से हम लोग देखते हैं तो वो हमारे क्या स्टेशनरी इंजन है। अब लोकोमोटिव बेसिकली आप लोगों को पता है कहाँ यूज होता है? बोला सर इसको हम रेलवेज में यूज करते हैं। मरीन दैट मींस आप लोगों ने देखा होगा हम लोग क्या करेंगे, बोले सर हम लोग ओशियंस में मशीन जो शिप्स वगैरह हम लोग हमारी जो है वो हमारा क्या हो जाएगा, बोले सर मरीन हो जाएगा। और ऑटोमोबाइल तो आप लोगों को पता ही है, बोले सर बहुत दैट मीन्स घुमाते फिरते हैं तो उसको हम बोलते हैं एप्लीकेशन के हिसाब से हम लोग देखेंगे, राइट। तो ये क्या है, these are the eight classification, eight तरीके, और भी बहुत तरीके हैं, और भी दैट मीन्स हम लोग देख सकते हैं, और भी हम लोग क्लासिफाई कर सकते हैं, लेकिन these are not very much important, right. तो these are not very much important, that's why मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूं। तो ये जितने भी क्लासिफिकेशन है इंपॉर्टेंट है, और यहां से मैंने आप लोगों को बेसिकली बेटा क्वेश्चन भी दिखाया कि देखो ऐसा क्वेश्चन दैट मींस वो पूछ रहा है। तो ये आपको शॉर्ट नोट्स इस बशर्ते दैट मींस ना बनाओ, लेकिन मेरा बच्चा इनको एक बार देख जरूर लेना सो दैट आप लोगों को ना आए। और शॉर्ट नोट्स में दैट मींस ये जरूर आप लोग लिख लेना, ये जो मैंने आपको बताया दैट मींस क्या, एक तो ये the types of fuel injection वाला लिख लेना, और लिख लेना कि एयर इंजेक्शन के अंदर क्या होता है, एयर प्लस लिक्विड, और दैट मींस एयरलेस और सॉलिड के अंदर ओनली लिक्विड। एक आप ये लिख सकते हो कि number of stroke per cycle जो है वो हम लोग क्या देखेंगे, ठीक है, और एक आपका मेथड ऑफ इग्निशन के हिसाब से हो जाएगा। तो दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट जो आपको ध्यान रखनी है। आई होप आपका टॉपिक पूरा क्लियर हुआ होगा। तो thanks for watching video till the end. तो अगर वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा, और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फॉर लेटेस्ट अपडेट आप लोगों के लिए हमने एक टेलीग्राम चैनल बनाया है जिसका लिंक फर्स्ट कमेंट और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको भी जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। और हां, best book and best test series for SSC JE का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको भी देखना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में।